आज मैं आप लोगों के लिए कौन की बहुती सिंपल वा बहुती टेस्टी हेल्दी रेसिपी लेकर आई हूँ चटपटा कौन चार्ट इस चार्ट को बनाने में 10 से 12 मिनट का ही समय लगता है बहुती आसानी से बन जाती है तो चलिए अब हम इस चार्ट की रेसिपी बनाने सुरू करते हैं नमस्कार दोस्तों ममी की जिन में आपका स्वागत है कौन चार्ट बनाने के लिए मैंने दो कौन लिये हैं हमने इसे के दाने पहले ही निकाल लिये थे मैंने ताजे कॉन लिये हैं आप चाहें तो इसकी जिगा फ्रोजन वाले कॉन का भी इस्तमाल कर सकते हैं तो चलिए सबसे पहले कॉन को उबाल लेते हैं कॉन को उबाने के लिए यहाँ पर मैंने एक बरतन में लख-बख डेल्ड ग्लास पानी लिया है अब पानी में उबाल आने दिंगे पानी में उबाल आ गया है तो चलिए अब इसमें कौन एट कर देते हैं और इसे अच्छे से मिक्स करके 4-5 मिनट के लिए उबाल लेंगे कौन को पखने में बहुत कम समय लगता है ये 5 मिनट में आसानी से पख जाते हैं इसे 5 मिनट हो गये हैं आफ देख सकते हैं कि कौन का कलर चेंज हो चुका है ये फूले फूले भी दिख रहे हैं यानि हमारे कौन पक कर रेडी हैं तो चलिए कौन को एक बरतन में निकाल और पानी से सारे कौन को इसे निकाल लेंगे अब ये गरम-गरम कौन को एक मिक्सिंग बाउल में डाल देंगे और इसे में कटी हुई सबजें और मसाले एड़ करेंगे और मैंने एक मीडियम साइज का प्यांज लिया है इसे मैंने बारी काट के रखा है और एक टमाटर लिया है इसे भी बारी काट के रखा है अब इसमें स्वादा अनुसार नमक डालेंगे एक छोटा चमब लाल मिर्ची डालेंगे चटपटा बनाने के लिए हम यहाँ पर एक छोटा चमब चाट मसाला डालेंगे और आधा चमच हम खाली मिर्ची पाउडर डाल देंगे और एक हरी मिर्ची बारी कटी हुई डाल देंगे अब सभी चीजू को अच्छे से मिक्स कर लेंगे इसे और टेश्टी बनाने के लिए इसमें नीबू का रस डाल देंगे अब हम इसमें एट करेंगे धनिय पत्य और सबी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे तो अब नीबू का रसकोबी कॉन सबजी और मसालों के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे देख सकते हैं कि हमारी कॉन चाट कितनी कलर्फुल दिख रही है आप भी मेरी इस रेसिपी को फॉलो करके बाजार जैसी चाट कॉन घर पर आसानी से बना सकते हैं और ये खाने में उतनी ही टेश्टी है इस कॉन चाट को गर्मा गरम बना का सर्व करें तब ही खाने में ज़्यादा टेश्टी लगती है मुझे सपोर्ट करने के लिए मेरे चैनल को लाइक, सियर और सस्क्राइब करें मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ